हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही popular medicine Relispray instant pain relief spray के बारे में। जी हाँ, रेली स्प्रे एक ऐसा स्प्रे होता है जो कि बॉडी में अलग अलग प्रकार का जो दर्द होता है, स्वेलिंग होता है, मांसपेशियों में खिंचाव होता है, उसको दूर करने के लिए अप्लाई किया जाता है। जी हाँ, मेनली आपका जब कमर दर्द हुआ, पीठ दर्द हुआ, गर्दन का दर्द, जोड़ों का दर्द, घुटनों में दर्द, मांसपेशियों में जब खिंचाव हो गया, तनाव आ गया, मोच आ गई, स्पोर्ट्स की कोई इंजरी हो गई, तब वहां पे ये स्प्रे किया जाता है और इसका तुरंत असर दिखता है और आपका जो दर्द है, inflammation है, स्वेलिंग है, वो तुरंत का ठीक ही हो जाता है। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे रेली स्प्रे, स्प्रे के अंदर main salt, main composition, main API क्या क्या मिला होगा, इसका उपयोग कहां कहां देखने को मिलता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, इसका प्रिकॉशन, इसका साइड इफेक्ट, मतलब इस स्प्रे की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, रेली स्प्रे एक ऐसा स्प्रे जो कि वेरियस टाइप ऑफ पेन को दूर करता है, जिसमें main salt, main composition, main API सब के सब नेचुरल कंटेंट यहां पे मिले होंगे। जी हाँ, देख सकते हैं क्लोव ऑयल, लौंग का तेल मिला होगा, पिपरमिंट का ऑयल मिला होगा, कैम्फर कपूर का तेल मिला है, यूकेलिप्टस का ऑयल है, टर्पेंटाइन ऑयल, विंटर ग्रीन का ऑयल, सिनामन ऑयल, मतलब सब के सब नेचुरल कंटेंट का ऑयल एक्सट्रैक्ट के द्वारा ये रेली स्प्रे बनाया जाता है। बात करेंगे मैन्युफैक्चर की तो Midas care pharmaceutical private limited इसके मैन्युफैक्चरर हैं। रूम टेम्परेचर पे इसे स्टोर किया जाता है और उनचास ग्राम के स्प्रे के बॉटल की कीमत लगभग 180-186 के आसपास देखी जाती है। बात करेंगे इसके उपयोग की। जी हाँ, मेनली ये स्प्रे कब अप्लाई किया जाता है, कब लगाया जाता है, किस चीज में यूज किया जाता है, तो मेनली ये रिलीफ देता है, आराम देता है पेन से। जी हाँ, अब वो पेन आपके एल्बो में पेन हो गया, गर्दन में दर्द है, या आपके मसल में, मांसपेशियों में मस्कुलोस्केलेटल पेन है, साथ ही साथ कंधे में, शोल्डर में पेन हो रहा है, जॉइंट्स में, घुटने में, जोड़ों के दर्द में ये बहुत ही असरदार माना जाता है। दर्द यानी कि फीट, जो आपका पैर में मोच आ गई, दर्द हो गया, उसको दूर करेगा। खिंचाव यानी स्प्रेन, मांसपेशियों में खिंचाव, मोच आ गया, उसको दूर करेगा। बैक में यानी पीठ वगैरह में दर्द हो गया, बॉडी के अंदर जहां भी दर्द होगा, बहुत ज्यादा inflammation, सूजन होगा, वहां वहां ये रेली स्प्रे हम स्प्रे कर देंगे और इसका तुरंत असर देखने को मिलेगा। बात करेंगे काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है। देखिए, जितने भी अलग-अलग ऑयल, अलग-अलग कंटेंट एपीआई मिले हुए होते हैं, सबका अलग-अलग रोल देखने को मिलता है। जी हाँ, सबसे पहले बात करेंगे क्लोव ऑयल यानी कि लौंग के तेल की। तो ये मेनली क्या करता है, हेल्प करता है पेन को दूर करने के लिए। जी हाँ, हेल्प करता है पेन को दूर करने के लिए। साथ ही साथ ये लोकली स्टिमुलेटिंग इफेक्ट दिखाता है, स्टिमुलेटिंग इफेक्ट दिखाता है, जिससे जो स्वेलिंग वगैरह है वो दूर होगा क्लोव ऑयल के द्वारा। पिपरमिंट ऑयल की बात कर लें तो ये जो वेसल्स होती हैं जिससे हमारे ब्लड सप्लाई होता है, उस वेसल को डायलेट कर देती हैं, ज्यादा ज्यादा ब्लड सप्लाई होगा।
तो ज़्यादा से ज़्यादा जो हमारा कोल्डनेस का सेंसेशन देगी, साथ ही साथ एनाल्जेसिक इफेक्ट, दर्द निवारक इफेक्ट इसका देखने को मिलता है। उसी तरीके से बात करेंगे कैम्फर ऑयल की, तो कैम्फर ऑयल के अंदर सीडेटिव इफेक्ट होता है, कूलिंग एजेंट भी होता है, स्टिमुलेटिंग प्रॉपर्टी भी होती है, जो कि जो स्वेलिंग हुआ, दर्द हो रहा है, पेन हो रहा है, किसके कारण, अर्थराइटिस की कंडीशन है, गठिया की कंडीशन है, जब हमारे जोड़ों के सूजन वगैरह वहां पे बोन में दिक्कत होती है, साथ ही साथ रूमेटाइज अर्थराइटिस है, मतलब अलग अलग जो जोड़ों से रिलेटेड समस्याएं हैं वहां पे जो स्वेलिंग है, पेन है, inflammation है, उसको दूर करने के लिए कैम्फर ऑयल इस्तेमाल किया जाता है। बात करेंगे यूकेलिप्टस ऑयल की, तो इसके अंदर एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है। जी हाँ, inflammation को दूर करता है, जो कि सोर होता है, जो घाव होता है, जो दर्द होता है, उसको सूद करेगा, ओवर एक्सरसाइज करेगा मसल को, मसल को जो तनाव को दूर करेगा, साथ ही साथ रिलैक्स करेगा, जो मसल मोच आ गई है, तनाव है, उसको रिलैक्स करेगा, साथ ही साथ मसल के मूवमेंट को आसान बनाएगा। मसल का जो दर्द है, जो हमारा मोच आई है, मसल आप मूवमेंट नहीं कर पा रहे हो, उसको ठीक करने के लिए यूकेलिप्टस ऑयल रिस्पॉन्सिबल होता है। इस प्रकार से ये चार वर्क करेंगे। अब बात करेंगे अगले जो तीन बचे कौन कौन से, टर्पेंटाइन ऑयल की बात कर लें तो इसके अंदर ये मसल पे थोड़ा सा गर्माहट देता है। जी हाँ, वार्म फीलिंग देगा मसल पे, ब्लड सर्कुलेशन को इंक्रीज करेगा, बढ़ा देगा और आपका इंस्टेंट पेन को रिलीफ करेगा, यानी पेन को दूर करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है टर्पेंटाइन ऑयल। बात करेंगे विंटर ग्रीन ऑयल की, तो विंटर ग्रीन ऑयल के अंदर एनेस्थेटिक इफेक्ट होता है। जी हाँ, वहां पे पेन के सेंसेशन को दूर कर देगा नर्व्स में, साथ ही साथ ब्लड सर्कुलेशन को ये भी इंक्रीज करेगा और वहां पे गर्माहट वाली फीलिंग देगा अफेक्टेड एरिया पे, और आपका जो पेन वगैरह है वो आसानी से दूर कर देगा। सिनामन ऑयल की बात कर लें तो इसके अंदर भी एंटी इंफ्लामेटरी एक्टिविटी होती है, एंटी इंफ्लामेटरी ये सबस्टांस होता है, जो कि स्टिफनेस, जो जकड़न होती है, जो तनाव होता है मसल में, उसको दूर करेगा, और जो ज्वाइंट में जो तनाव है, मसल है, अकड़न है, उसको दूर करके इस प्रकार से ये जो सारे कंटेंट है अपना अपना रोल प्ले करते हैं। बात करेंगे इसके डायरेक्शन फॉर यूज, कैसे इसे यूज करना है। देखिए मेनली ये स्प्रे है, एरोसॉल है, तो सबसे पहले स्प्रे को यूज करने से पहले अच्छे से सेक करना चाहिए, कंटेंट अच्छे से मिल जाए, फिर जो भी अफेक्टेड एरिया है जहां भी पांच सेंटीमीटर की दूरी से आपको एक से दो बार स्प्रे करना है, जहां भी, चाहे आपके कमर में हो, कंधे में हो, अगल अलग अलग जो भी हमारा दर्द है उसके जगह पे आपको पांच सेंटीमीटर से स्प्रे करना है। स्प्रे करने के बाद हो सके तो उसको किसी बैंडेज वगैरह कपड़े से ढक दें ताकि गर्माहट वाली फीलिंग आए, ज़्यादा हवा ना लग पाए, जिससे कि वो अपना असर अच्छे से अच्छा दिखा पाए। इस प्रकार से आपको यूज करना है। बात करेंगे कुछ सावधानियां प्रिकॉशन की, तो इस स्प्रे को गलती से आंखों पे, फेस पे, नोज पे, यानी ऐसे सेंसिटिव एरिया पे आप स्प्रे ना करें। साथ ही साथ जो खुले हुए वुंड है, घाव है, जो आपका जो जल जाता है, कट जाता है, वहां पे भी इसे स्प्रे नहीं करना चाहिए, बहुत ज़्यादा जलन होगा, इरिटेशन होगा। बच्चों से इसे दूर रखें, कूल प्लेस में, ड्राई प्लेस में, डायरेक्ट सनलाइट से दूर रखें। इस्तेमाल करने से पहले इसको अच्छे से सेक करना चाहिए। बात करेंगे साइड इफेक्ट की, तो जैसा कि हमने बताया रेली स्प्रे के अंदर सब के सब नेचुरल और आयुर्वेदिक कंटेंट के द्वारा मिलकर बना होता है, तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता, जो कि दर्द निवारक स्प्रे के लिए एक बहुत ही अच्छा विकल्प माना जाता है। सो डियर स्टूडेंट, ये था आपका Relispray instant pain relief spray, एक ऐसा स्प्रे जो कि कमर दर्द, पीठ दर्द, गर्दन दर्द, जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द, मांसपेशियों में खिंचाव हो गया, तनाव हो गया, स्पोर्ट्स के दौरान कोई घाव लग गया, इंजरी हो गई, तो वहां पे ये स्प्रे तुरंत लगाया जाता है और सारे प्रकार के दर्द से बहुत अच्छा आराम दिखाने को काम करता है। इस स्प्रे की जानकारी आपको कैसी लगी डियर? अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला स्प्रे, अगला टैबलेट किसके बारे में बताएं उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा। इसी तरीके से दर्द के और जितने भी टैबलेट की जानकारी चाहिए, स्प्रे की जानकारी चाहिए, ऑइंटमेंट की जानकारी चाहिए, क्रीम की जानकारी चाहिए, तो इस प्लेलिस्ट को आप जरूर विजिट कीजिएगा। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much dear, all the very best.